Hello students, myself Muskan Sharma and welcome you all to the Udit Pharmacy. तो आज हम हमारा D.Pharma 2nd year का जो सब्जेक्ट है that is Hospital and Clinical Pharmacy, उसका जो फर्स्ट चैप्टर है हॉस्पिटल, उस पे एमसीक्यूज डिस्कस करने वाले हैं कि इस चैप्टर में से मेन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज क्या-क्या बन सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब करें, टेलीग्राम पे ज़रूर ज्वाइन करें, वहाँ पे हम डेली क्विजेज अपडेट करते हैं। फेसबुक पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्या है हॉस्पिटल वाले चैप्टर में से क्या क्या एमसीक्यूज बन सकते हैं, तो देख लेते हैं। On the basis of ownership how many types of hospital are there. हमें बोला ओनरशिप के बेसिस पे कितने तरह के हमारे हॉस्पिटल होते हैं। ओनरशिप कौन होता है, मालिक कौन है, हॉस्पिटल का मालिक कौन है, तो उसके बेस पे हम कितने हॉस्पिटल में डिवाइड कर सकते हैं, वन, टू, थ्री और फोर। तो क्या होता है अगर हॉस्पिटल को हम डिवाइड करें कितने में, ओनरशिप के बेस पे, तो वो दो में डिवाइड होता है। एक हमारा होता है गवर्नमेंट हॉस्पिटल और एक होता है हमारा नॉन गवर्नमेंट हॉस्पिटल। ठीक है जी, तो गवर्नमेंट नाम से पता लग रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट, रेलवे या डिफेंस के हॉस्पिटल आ गए जो हमारे, और नॉन गवर्नमेंट में हमारा आ गया कोई ट्रस्ट, कंपनी या कोई प्राइवेट लोकल बॉडी है वो चला रही है, तो वो हमारे नॉन गवर्नमेंट में आ गए। ठीक है, या प्राइवेट हॉस्पिटल, नर्सिंग होम्स, वो सारे आ गए। तो कितने हैं ओनरशिप के बेस पे हमारे, दो, गवर्नमेंट और non government. So this is our correct answer. ठीक है, नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ चलते हैं। क्या बोले, medium size has a bed capacity of. Medium size में हमें पूछा है, मतलब यहाँ पे हॉस्पिटल की बात हो रही है कि मीडियम साइज का हॉस्पिटल है तो उसमें कितनी बेड कैपेसिटी होगी। तो अगर बेसिस ऑफ साइज पे हम डिवाइड करें तो हमारे पास आ जाते हैं लार्ज हॉस्पिटल, ठीक है जी, और हमारे पास आ जाते हैं मीडियम हॉस्पिटल। मीडियम हॉस्पिटल के बाद हमारे पास आ जाते हैं स्मॉल हॉस्पिटल, और स्मॉल हॉस्पिटल के बाद आ जाते हैं हमारे पास वेरी स्मॉल हॉस्पिटल। ठीक है, अगर हम इनमें बेड साइजेस की बात करें तो लार्ज में आ जाते हैं हमारे मोर देन वन थाउजेंड बेड्स। ठीक है, मीडियम में हमारे पास आ जाते हैं पाँच सौ से हज़ार बेड्स। ठीक है, और अगर स्मॉल हॉस्पिटल में बात करें तो सौ से पाँच सौ बेड, और वेरी स्मॉल में बात करें तो हमारे पास आ जाते हैं लेस देन हंड्रेड बेड। ठीक है, तो यहाँ पे हमें किसका साइज पूछा, मीडियम साइज की बेड कैपेसिटी पूछी है। तो मीडियम में क्या होता है हमारे पास फाइव हंड्रेड टू थाउजेंड, सो देख लेंगे option five hundred to thousand is our correct answer. ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, who is the administrator of a hospital. हमारे हॉस्पिटल का एडमिनिस्ट्रेटर कौन होता है, मतलब हमारे हॉस्पिटल को चलाता कौन है, हेड कौन होता है। ठीक है, ऑप्शंस में दिया गया है director of hospital, CMO, MO या नन ऑफ the above. ठीक है, अगर हम बात करें एडमिनिस्ट्रेटर की तो जो हमारे हॉस्पिटल का एडमिनिस्ट्रेटर होता है वो होता है हेड या फिर हम उसको डीन बोल सकते हैं, या हम उसे बोल सकते हैं डायरेक्टर ऑफ हॉस्पिटल। ये हेड होता है किसका, हॉस्पिटल का, यही हॉस्पिटल को चलाते हैं, ना कि सीएमओ, एमओ, और ये तो है ही नहीं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया, डायरेक्टर ऑफ हॉस्पिटल। अगर आपको ये सारी चीज़ें डिटेल में पढ़नी है, थ्योरी को कवर करना है, तो हमारी ऐप है Udit pharmacy classes, Google Play Store पे मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे डाउनलोड करें। उसमें हमने पूरे जो भी फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के सब्जेक्ट्स हैं उन्हें कवर कर रखा है, ठीक है। और अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो आप इस नंबर पे कॉल करके कभी भी पूछ सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास, how many years of experience is needed by the director of hospital. कितना एक्सपीरियंस नीडेड होता है अगर किसी को डायरेक्टर बनना है हॉस्पिटल का, ठीक है। तो जो हॉस्पिटल का डायरेक्टर है, मतलब जैसे कि डीन भी बोल सकते हैं हमें, तो उनको तो एक तो मिनिमम तो मास्टर डिग्री होनी चाहिए उनके पास, मिनिमम मास्टर डिग्री होनी चाहिए, और इसके साथ साथ छः से दस साल का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। कितना, सिक्स टू टेन ईयर्स, ठीक है। वन टू टू गलत हो गया, थ्री टू फोर गलत है, फाइव नहीं है, six to ten experience is our correct answer, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, two types of services provided by hospital are. पूछा गया दो तरह की सर्विसेज हॉस्पिटल देता है, कौन कौन सी, clinical, non clinical, simple, complex, legal, illegal या ऑल ऑफ द अबव। देखो ऑल ऑफ द अबव हो नहीं सकता, लीगल इलीगल सर्विसेज तो देगा नहीं वो, सिंपल और कम्प्लेक्स कोई नाम की सर्विसेज नहीं होती। करेक्ट है क्लिनिकल और नॉन क्लिनिकल सर्विसेज। बात करें हॉस्पिटल की तो दो तरह की देगा, एक तो देगा क्लिनिकल सर्विसेज और हमारे पास आ जाती है नॉन क्लिनिकल सर्विसेज, ठीक है जी। क्लिनिकल में अगर देखा जाए तो इसमें हमारे पास सर्जरी आ गई, ठीक है, ईएनटी आ गए, ओबीजी ऑब्स्टेट्रिक्स वाले आ गए, साइकेट्रिक आ गया, मेडिकल आ गया, ठीक है, स्टाफिंग आ गई, ये सारी चीज़ें हमारी पीडियाट्रिक आ गया, ये सारी चीज़ें हमारी क्लिनिकल में आ जाती हैं। नॉन क्लिनिकल में हमारे पास आ जाता है नर्सिंग होगी, ठीक है, नर्सिंग सर्विसेज, फार्मेसी सर्विसेज हो गई हमारे पास, हाउस कीपिंग सर्विसेज हो गई, ठीक है, लॉन्ड्री सर्विसेज हो गई, ब्लड बैंक हो गया, ये हमारे किसमें अकाउंट डिपार्टमेंट हो गया, तो ये सारे हमारे नॉन क्लिनिकल एरियाज में आ जाते हैं, ठीक है। तो हॉस्पिटल दो तरह की सर्विसेज देता है, कौन कौन सी, clinical and non clinical services. Next हम बात करें ऑल आर सपोर्टिव सर्विसेज। एक और बात, जो हमारे नॉन क्लिनिकल सर्विसेज हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, दूसरा नाम होता है उनका सपोर्टिव सर्विसेज। तो हमें पूछा है कि सारी सपोर्टिव सर्विसेज है हॉस्पिटल की एक्सेप्ट, ध्यान से पढ़ना एक्सेप्ट, ठीक है। तो पूछा कौन सी नहीं है, तो हाउस कीपिंग सर्विसेज होता है जी, ठीक है, फार्मेसी सर्विस भी होता है, ठीक है। स्टाफिंग पैटर्न ये हमारी कौन सी है, क्लिनिकल सर्विस है, ये कौन सी है, क्लिनिकल सर्विस है। और ब्लड बैंक हमारा किस में आता है, नॉन क्लिनिकल, मतलब सपोर्टिंग में आता है। तो हमसे पूछा कौन सा नहीं है, तो वो हो गया हमारा option C, that is staffing pattern, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है what is courtesy medical staff. हमें बोला कर्टसी मेडिकल स्टाफ कौन सा होता है।
ऑप्शंस देख लेते हैं। It consist of physicians who are active in hospital during their working years and having interest to work after retirement. क्या बोला गया कि इनमें वो डॉक्टर्स आते हैं जो कि हमारे एक्टिव रहते हैं हॉस्पिटल में अपने वर्किंग ईयर में और उनका इंटरेस्ट होता है आफ्टर रिटायरमेंट पे भी काम करने का, ठीक है। तो ऐसे जो स्टाफ होते हैं उन्हें हम बोलते हैं ऑनरी स्टाफ। क्या बोलते हैं उन्हें? ऑनरी स्टाफ, ठीक है जी। तो ये तो हमारा कर्टसी वाला नहीं होता। फिर हमें बोला it is a group of physician who are decided to attend the private patient but refuse the membership of the hospital. हमें बोला है कि ये कौन से होते हैं, वो डॉक्टर्स होते हैं जो कि प्राइवेट पेशेंट तो अटेंड कर लेंगे लेकिन मेंबर नहीं बनेंगे हॉस्पिटल का। तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है, ये होते हैं कर्टसी मेडिकल स्टाफ। इन्हें बोला जाता है कर्टसी मेडिकल स्टाफ कि ये क्या करते हैं, वो डॉक्टर्स हैं जो कि मेंबर नहीं बनेंगे हॉस्पिटल का लेकिन प्राइवेटली आके पेशेंट को अटेंड कर सकते हैं, ठीक है। फिर हमें बोले see these are specialised from specific faculty and available for specified time only. क्या बोले कि ये जो हमारे डॉक्टर्स होते हैं ये एक स्पेशल स्पेसिफिक फैकल्टी में ही होते हैं, स्पेशलाइज होते हैं और स्पेसिफिक टाइम के लिए ही होते हैं। तो ऐसे स्टाफ को बोला जाता है कंसल्टिंग स्टाफ। क्या बोला जाता है? कंसल्टिंग स्टाफ। तो ये भी हमारा क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। नन ऑफ द अबव है नहीं क्योंकि बी ऑप्शन हमारा करेक्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, लिखा है all are the functions of dean of the hospital except. बोला है कि सारे फंक्शंस हैं डीन के हॉस्पिटल के, जो एडमिनिस्ट्रेटर है, एक नहीं है, ठीक है। एक तो है to implement the policies of the governing body. Yes, जो गवर्निंग बॉडी पॉलिसीज बनाएगी वो इंप्लीमेंट करेगा, बिल्कुल ठीक है। To decide the sub committees their members and function, बिल्कुल ठीक है कि वो क्या करेगा, जो उसके अंडर कमेटीज आती हैं वो डिसाइड करेगा कि कौन कौन उसके मेंबर बनेंगे और वो क्या क्या काम करेंगे। To decide scientific programme for the development of the knowledge of staff, ये भी करेगा कि वो साइंटिफिक प्रोग्राम डिसाइड करेगा कौन से हॉस्पिटल में होने चाहिए और ताकि जो स्टाफ के है उसके नॉलेज बढ़े। सेटिंग द ड्यूटी रोस्टर, ये काम नहीं होता। जो ड्यूटी रोस्टर है वो जो स्पेसिफिक फील्ड के हेड है, जैसे नर्सिंग इंचार्ज नर्सिंग वालों का बनाएगी, फार्मेसी इंचार्ज फार्मेसी वालों का बनाएगा, तो ड्यूटी रोस्टर बनाना उनका काम है, ठीक है। तो कौन सा हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, एक्सेप्ट पूछा, that is setting the duty roster. Okay, so this is all about today's video. Hope आपको अच्छे से समझ आ गया हो कि कैसे हमारे MCQs Hospital चैप्टर में से आ सकते हैं, ठीक है। अगर आपने हमारे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, EasyNursing Lectures, इसमें आपको नर्सिंग और मेडिकल कंटेंट रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे, तो जाके ज़रूर एक बार देखें उसे, ठीक है। Thank you.